नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे NC Machine और Conventional Machine के बीच में क्या डिफरेंस होता है। NC Machine मतलब कि न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन। आज की डेट में अगर हम बात करें तो इंडस्ट्रीज़ में जो NC Machine है उन्होंने धीरे धीरे Conventional मशीन्स को रिप्लेस कर दिया है। कुछ फैक्टर के आधार पर देखेंगे कि इन दोनों प्रकार की मशीनों में क्या क्या डिफरेंसेस होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट की। तो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट की बात करें तो NC Machine में के केस में जो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट है एक प्रकार से नेग्लिजिबल है, जबकि Conventional Machine में सभी एक्शन ऑपरेटर के द्वारा किए जाते हैं। अगर बात करें टूल मूवमेंट की, जो NC Machine होती हैं इसमें जो टेप रीडर है वो इंस्ट्रक्शन को रीड करता है और उसके अनुसार टूल को मूव किया जाता है, जबकि Conventional Machine के केस में ऑपरेटर की मदद से, ऑपरेटर हैंड व्हील की मदद से टूल को मूव करता है। उसके बाद है टाइप ऑफ वर्क पीस या जॉब। NC मशीन्स पर हम कॉम्प्लेक्स शेप की कंटूर्स बना सकते हैं, जबकि Conventional Machine पर सिंपल शेप ही बनाई जा सकती हैं। ऑपरेशन इंफॉर्मेशन की बात करें, NC मशीन्स में एक पार्ट प्रोग्राम होता है जो सभी इंफॉर्मेशन को कंटेन करता है और उस पर वो सारी इंफॉर्मेशन होती है जो ऑपरेशन हमें वर्क पीस पर परफॉर्म करने हैं, जबकि Conventional Machine के केस में ऐसी कोई इंफॉर्मेशन ऑपरेटर को अवेलेबल नहीं होती, वो अपनी नॉलेज के हिसाब से सारा कार्य करता है या फिर ड्राइंग के आधार पर करता है। उसके बाद है programming language. NC Machine programming language के आधार पर कार्य करती हैं। कई सारी लैंग्वेज इसमें यूज की जाती हैं, जैसे एपीटी। जो Conventional Machine है इस टाइप की मशीनों पे कार्य करते समय हमें किसी प्रकार की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की आवश्यकता नहीं होती। फीडबैक कंट्रोल, जो NC Machine होती हैं इसमें फीडबैक कंट्रोल पॉसिबल होता है और Conventional Machine के केस में फीडबैक कंट्रोल पॉसिबल नहीं है। उसके बाद है स्टोरेज मेमोरी। NC मशीनों में स्टोरेज मेमोरी होती है, जबकि Conventional मशीनों के केस में जो स्टोरेज मेमोरी नहीं होती, हम किसी टाइप का स्टोरेज इसमें नहीं करते हैं। और जैसा कि हमने बात की स्टार्टिंग में कि ऑपरेटर की जो इन्वॉल्वमेंट है एक प्रकार से नेग्लिजिबल है, इसलिए NC मशीनों में जो एरर होती है ऑपरेटर के कारण उसके जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं ऑपरेटर इन्वॉल्वमेंट के कम होने के कारण। और दूसरी बात कि जो NC Machine है इस पर हम वैरायटी ऑफ ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हैं और साथ में जो प्रोटोटाइप हम बनाते हैं वो काफ़ी फास्ट प्रोटोटाइप NC मशीनों पर बनाया जा सकता है, फास्ट रेट पर उस पर हम बना सकते हैं। दूसरी बात कि Conventional मशीनों के मुकाबले जो NC Machine है वो ज़्यादा फ्लेक्सिबल हैं, क्योंकि ये हमारे लिए, क्योंकि जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको फ्लेक्सिबल करती हैं, क्योंकि इस पर बहुत सारे डिज़ाइन हम बना सकते हैं।
और उसको ईज़िली हम बनाने के बाद एक कॉम्प्लेक्स शेप भी हम वर्क पीस को प्रदान कर सकते हैं। और जैसा कि हम आपको डायग्राम में देखें, कुछ Conventional मशीनें हमारे सामने हैं, लेथ मशीन है, मिलिंग मशीन है, ड्रिलिंग मशीन है, रेडियल ड्रिलिंग मशीन है। और इस केस में देखें तो एनसी मिलिंग मशीन आपके सामने है। इसके अतिरिक्त एनसी ड्रिलिंग मशीन भी होती है, NC milling machine, NC grinding machine, NC welding machine, NC lathe, NC punching machine, NC riveting machine, NC stretch foaming machine इत्यादि। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन और Conventional मशीनों के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।